सृष्टि the future YouTube channel से आज हम आपके लिए पेट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की दूसरी क्लास लेकर आए हैं। पहली क्लास में हमने आपके लिए क्वेश्चन कराए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। आज फिर से कुछ क्वेश्चन लेकर आए हैं, अब देखिए ज़रूर। देखिए क्वेश्चन है point zero six zero one six nine into x बराबर वन पॉइंट थ्री। देखिए आपको पता है कि जो वर्ग है ये तेरह का वर्ग है, वन सिक्सटी नाइन है ना, चार अंक बाद दशमलव है, तो इसकी जो वैल्यू होगी वो हम लिख सकते हैं पॉइंट वन थ्री गुणा अंडर रूट एक्स बराबर वन पॉइंट थ्री। सॉल्व करिए तो अंडर रूट एक्स बराबर वन पॉइंट थ्री अपॉन पॉइंट एक तीन। इस पॉइंट से ये हटाएं तो यहाँ एक जीरो लगाना पड़ेगा, तो तेरह से ये आ गया दस, तो यहाँ पर अंडर रूट एक्स बराबर दस, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी सौ। दोनों पक्ष का क्या कर दिया, वर्ग कर दिया, तो एक्स बराबर सौ। दूसरा क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है ए का बीस प्रतिशत बी है, यानी ए गुणा बीस प्रतिशत की वैल्यू एक बट्टे पांच बराबर बी। यहां से सॉल्व करें तो देखिए दूसरा हमें पूछा है बीस का बी प्रतिशत, बी बट्टे सौ, बीस से ये पांच बार, यानी बी बट्टे पांच पूछा है, क्या होगा। तो देखिए यहां पर अगर हम बट्टे पांच करें तो यहां पर भी बट्टे पांच करना पड़ेगा, ठीक है ना। यहां पर हमने बट्टे में पांच ले लिया। देखिए ये वैल्यू आई थी हमारे पास कि ए गुणा एक बट्टे पांच बराबर बी, तो ए गुणा एक बट्टे पांच बराबर बी है। अगर यहाँ एक बट्टे पांच का गुणा कर दूं तो यहाँ पर भी एक बट्टे पांच का गुणा कर दें, तो ए बट्टे पच्चीस बराबर बी बट्टे पांच। तो ए बट्टे पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं, ए का चार परसेंट बराबर बी बट्टे पांच, यानी बी का जो बीस परसेंट है वो ए के कितने के बराबर है, चार परसेंट के, क्योंकि एक बट्टे पच्चीस की वैल्यू कितनी होती है, चार परसेंट, ठीक है। तो ए का चार परसेंट बराबर बी बट्टे पांच। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए ये अगर क्वेश्चन देखें तो आप ऐसे समझिए कि A square upon B square plus B square upon A square plus दो गुणा ए बट्टे बी गुणा बी बट्टे ए कर लें, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि देखो बी से बी कैंसिल, ए से ए कैंसिल, तो केवल क्या बचेगा, दो बचेगा, कोई असर नहीं पड़ रहा। तो इसको लिख सकते हैं ए बट्टे बी गुणा बी बट्टे ए। अब लेकिन अगर आप देखोगे तो देखिए ये ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर, ये टू ए बी, तो ये बन जाएगा ए बट्टे बी प्लस बी बट्टे ए का होल स्क्वायर, ये आंसर होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे बात की जाए इसका वर्गमूल, वर्गमूल की बात करें तो आंसर आ जाएगा ए बट्टे बी प्लस बी बट्टे ए। ये चलिए अगला क्वेश्चन है, छह की पावर एम बराबर छियालीस छह सौ छप्पन, तो छह की पावर एम माइनस टू क्या होगा? देखिए अगर इसकी बात करें तो छह की पावर एम माइनस टू, इसका मतलब ये है ना कि छह की पावर एम अपॉन छह की पावर दो, क्योंकि बताया था ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन बराबर ए की पावर एम माइनस एन, ये होता है। तो यहाँ से देखें तो देखिए छह की पावर एम की वैल्यू है छियालीस छह सौ छप्पन अपॉन छह गुणा छः, छह से इसे काट दीजिए तो देखिए छह सत्ते बयालीस चार, छह सत्ते बयालीस चार, छह सत्ते बयालीस तीन, छह छः छत्तीस, यानी सतहत्तर छिहत्तर अपॉन सिक्स। फिर छः से काट दीजिए, छः एकन छः एक, छः दूनी बारह, पाँच, पाँच और सात, छः निम चौवन, तीन, छः छः छत्तीस। ये हमारा आंसर होगा बारह सौ छियानवे। ठीक है, क्वेश्चन है अंडर रूट बहत्तर प्लस अंडर रूट बहत्तर प्लस अंडर रूट बहत्तर डॉट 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 इन्फानाइट। इसका हमने आपको बताया था, इसके दो फैक्टर करते हैं जिनका अंतर एक हो। तो अगर यहाँ प्लस का चिन्ह है तो जो बड़ी संख्या वो इसका उत्तर, और अगर माइनस चिन्ह है तो जो छोटी संख्या वो इसका अंतर। तो इसका अंतर यहाँ से आ जाएगा नौ भागित, यहाँ से देखिए यहाँ से होगा छः बारह है तो तीन गुणा चार, या माइनस चिन्ह है तो आंसर क्या होगा तीन, तो नौ भागित तीन आंसर हो जाएगा तीन, ये आपका आंसर होगा। देखिए कह रहा है एक मिश्र धातु में पंद्रह प्रतिशत चांदी है, मिश्र धातु के कितने भार से इक्यावन ग्राम चांदी प्राप्त की जा सकती है। देखिए पंद्रह प्रतिशत की अगर वैल्यू देखें तो पंद्रह प्रतिशत की वैल्यू कितनी होती है, तीन बट्टे बीस। ठीक है, याद होगा अगर आपने परसेंटेज की क्लास देखी होगी, नहीं तो पंद्रह बट्टे सौ, पाँच से काट दो बीस बार, पाँच से तीन बार, आंसर आ जाएगा तीन बट्टे बीस, ये होती है वैल्यू। अब देखिए इसने कहा कि मिश्र धातु के कितने भार से इक्यावन ग्राम चांदी प्राप्त की जा सकती है। इसका मतलब है कि अगर 20 ग्राम मिश्र धातु है तो उसमें चांदी कितनी है, तीन ग्राम, लेकिन मिश्र धातु हमें चांदी कितनी दे रहा है, इक्यावन। कितने गुना हुआ ये, सत्रह, सत्रह तो इक्यावन, तो ये भी क्या गुना हो जाएगा, सत्रह गुना, तो सत्रह दूनी चौंतीस, यानी 340 ग्राम मिश्र धातु से कितनी चांदी प्राप्त की जा सकेगी, इक्यावन ग्राम। देखिए अगला क्वेश्चन, एक विलयन के 330 ग्राम मात्रा में नमक 45 ग्राम है। एक, एक विलयन की देखिए क्वेश्चन है, एक विलयन में पानी की 330 ग्राम मात्रा में नमक 45 ग्राम है, तो विलयन की सांद्रता ज्ञात कीजिए। देखिए सांद्रता क्या होगी, इसके लिए देखो पानी कितना है 330, पानी 330 है, इसमें नमक कितना है 45 ग्राम, यानी टोटल जो होगा वो 375 ग्राम का विलयन होगा, ठीक है। और इस 375 ग्राम में नमक कितना है 45 ग्राम, तो सांद्रता जो है वो प्रतिशत में आती है, यानी 45 ग्राम नमक है 375 में, हमें निकालना है कितने में, 100 में, ठीक है। देखिए इसे काट दीजिए, पच्चीस एकन पच्चीस बारह, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, पंद्रह तीय पैंतालीस, यानी चार तीय बारह प्रतिशत, यानी जो सांद्रता होगी वो कितनी होगी बारह प्रतिशत, यानी 100 ग्राम का अगर मिश्रण होगा तो उसमें नमक की मात्रा कितनी आएगी बारह ग्राम। क्वेश्चन है ग्यारह परिणामों का औसत पचास है, पहले छह का औसत उनचास है, अंतिम छह का औसत बावन है, तो छठवां परिणाम क्या होगा। ठीक, क्वेश्चन समझिए, टोटल परिणाम हमारे पास कितने हैं ग्यारह, तो इसने देखिए छह का अलग दिया है और बाकी छह का अलग दिया है, तो छह और छह जोड़े तो कितने हो गए बारह, लेकिन टोटल परिणाम कितने हैं हमारे पास ग्यारह, ठीक है ना। अब आप देखिए ये कह रहा है कि कोई एक परिणाम तो डबल आया ही है, ठीक है ना। हमसे पूछा है बीच वाला, ऐसे समझो कि जैसे एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ग्यारह परिणाम हैं ये, और इनमें से अगर मैं पहले छह का निकालूं तो ये पहले छह हो गए, ठीक, और बाद के छह ये हो गए, तो डबल कौन सा आया, ये आया ना, कौन सा है ये छठवां, एक दो तीन चार पांच छठवां, छठवां परिणाम यही है, ठीक है ना, यानी जो छठवां परिणाम है वो डबल आया है, ठीक। चलिए देखो ये चीज समझ में आई तो आगे बढ़ते हैं। देखिए कह रहा है कि ग्यारह परिणामों का औसत पचास है, अगर मैं ग्यारह में पचास का गुणा कर दूं औसत में तो टोटल योग आ जाएगा, यानी ग्यारह पन्ना पचपन, पांच सौ पचास हो गया। देखिए छह परिणामों का औसत उनचास है, इनका गुणा करो, छह नेम चौवन, हासिल का पांच, छह चौक चौबीस, चौबीस और पांच उनतीस, दो सौ चौरानवे। ये पहले छह थे, दूसरे छह यानी बाद के छह, इनका औसत है बावन, तो छह दूनी बारह, हासिल का एक, छह पंजे तीस, तीस और एक इकतीस, टोटल करें तो चार और दो छह, नौ और एक दस, हासिल का एक, छह, कितने हो गए ये छह सौ छह। अब देखिए ग्यारह परिणामों का औसत पांच सौ पचास, बारह परिणामों का औसत छह सौ छह है ना, और कौन सा परिणाम डबल आया था, छठवां परिणाम। तो अगर मैं इन दोनों का अंतर ले लूं तो मेरे पास छठवां परिणाम होगा, क्यों, क्योंकि ग्यारह का ये है, बारह का ये है, और डबल कौन सा आ गया छठवां। तो इन दोनों का अंतर देखें तो छह सौ छह माइनस पाँच सौ पचास बराबर छप्पन, ये इसका आंसर होगा। देखिए अगर आप इस क्वेश्चन को बिना कॉपी पेन के करना चाहें, आप सोचें कि हम कॉपी पेन का यूज ना करें तो कैसे कर सकते हैं, एक तो ये तरीका हो गया, उसके लिए थोड़ा सा समझिए। देखो बहुत ही सिंपल है वो भी, वो ज़्यादा सही है अगर आप समझो थोड़ा सा। देखो ये कह रहा है कि 11 परिणामों का औसत 50 है, इसका मतलब है 11 व्यक्तियों के पास कितना कितना है, 50 50। पहले 6 व्यक्तियों के पास उनचास है, 6 के पास कितना है उनचास। इसका मतलब एक व्यक्ति पर कितना कम हो गया, एक कम, टोटल कम कितना हो गया 6, टोटल 6 कम हो गया, एक पे एक हुआ, टोटल पे क्या कम हो गया 6। बाद के जो 6 हैं इनका परिणाम बावन है, यानी इन सब पे कितने कितने हैं बावन बावन, तो एक पे कितना ज्यादा है, दो ज्यादा है इससे, ठीक है ना, क्योंकि इसने दे दिया है कि कितना ज्यादा है, कितना है टोटल पचास, तो दो ज्यादा है तो छह पर कितना हो जाएगा बारह ज्यादा हो जाएगा। है? ये देखो छह कम है, ये बारह ज्यादा है, अगर ओवरऑल रिजल्ट निकालें तो कितना आया छह, छह का ही तो रिजल्ट आया ओवरऑल। और देखिए पचास तो ऑलरेडी उस पर प्रेजेंट है, छह का अंतर इसने डाल दिया तो पचास प्लस छह आंसर हो जाएगा छप्पन। यही हमारा छठवां अंक होगा, ठीक है ना। जो छठवां परिणाम होगा वो कितना होगा, छप्पन होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है आठ वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात नौ अनुपात दस था। ए और बी कोई दो व्यक्ति थे, इनकी आयु का अनुपात क्या है नौ अनुपात दस, ठीक है। उसकी आयु का अनुपात चार साल बाद, देखो ये आठ साल पहले है और अब यहां से ये प्रेजेंट है, वर्तमान में चल रहा है ये, इससे चार साल बाद, तो देखिए टोटल अंतर कितने का आएगा, बारह का आ जाएगा ये, आठ और चार बारह, और चार साल बाद अनुपात क्या है बारह अनुपात तेरह। ये देखिए अंतर कितने का आया तीन का, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है ये तीन का अंतर नहीं है, कितने का है बारह का, कितने गुना हुआ चार गुना, ठीक है ना। तो ये वाली संख्या भी अगर हम चार गुना कर दें तो बारह चौक अड़तालीस, इसको चार गुना करें तो तेरह चौक बावन, यानी आज से चार साल बाद एक ही आयु कितनी होगी अड़तालीस, आज से चार साल बाद अड़तालीस। तो अगर हम आज की आयु देखें ए की, तो आज की आयु कितनी है चवालीस साल, चार साल घटा दिए तो आज की आयु आ गई। अब ये कह रहा है कि सी की वर्तमान आयु क्या है यदि ए से छह वर्ष बड़ा है, तो आज ए की आयु कितनी है चवालीस, और सी जो है छह वर्ष बड़ा है तो चवालीस और छह पचास, यानी जो सी की आयु होगी वो कितने साल आ जाएगी पचास साल। देखिए क्वेश्चन है, गौरव प्रतिदिन आठ सौ रुपये कमाता है, कुछ हफ्ते बाद उसने प्रतिदिन नौ सौ साठ रुपये कमाना शुरू कर दिया, दैनिक आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। देखिए पहले कितने कमा रहा था आठ सौ, अब कितने कमा रहा है नौ सौ, तो जो टोटल उसकी आय में वृद्धि हुई वो कितने की हुई आठ सौ और नौ सौ साठ का अंतर ले लें तो ये अंतर आएगा एक सौ साठ।
हमें ये चाहिए किसमें? प्रतिशत में। तो देखिए 160 की वृद्धि हुई कितने पर? 800 पर गुणा 100, दो जीरो से दो जीरो, आठ दूनी सोलह, यानी 20 प्रतिशत। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए। 12 छात्रों के एक समूह की औसत ऊंचाई 170 सेंटीमीटर है। एक सौ चौवन, एक सौ सत्तावन, एक सौ पैंसठ और एक सौ बहत्तर सेंटीमीटर वाले चार छात्र समूह छोड़ देते हैं, तो नई औसत ऊंचाई क्या हो? देखिए समझिए, देखो एक सौ पैंसठ प्लस एक सौ बहत्तर प्लस एक सौ चौवन प्लस एक सौ सत्तावन, ये चार ऊंचाई वालों ने छोड़ा समूह। तो अगर हम इन सबको जोड़ें तो सात और चार ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और पांच अठारह, हासिल का एक, सात चौदह, चौदह और दस चौबीस, हासिल का दो, एक दो तीन चार, चार और दो छः, यानी 148 सेंटीमीटर इन चार लोगों की टोटल लंबाई थी जो ग्रुप छोड़ के गए। अगर हम सभी की बारह की देखें 170 से, तो कुल लंबाई कितनी होगी? बारह लोगों की 170 सेंटीमीटर औसत है, तो बारह सत्ते चौरासी, ये जीरो आ गया, बारह सत्ते चौरासी हासिल का आठ, बारह कन बारह, बारह और आठ बीस। अब इन दोनों को देखिए, ये टोटल थी, अब ये चार छोड़ के चले गए, तो इन चार को घटा दें, चारों घटा दें तो बचेगा कितना? देखिए दस में से आठ गए दो, तेरह में से चार गए नौ, ये उन्नीस में से छह गए तेरह, तेरह सौ बानवे, है ना। हमें पूछा है जो बचे उनकी औसत लंबाई, जो बचे उनकी औसत लंबाई पूछी है, ठीक है। तो देखिए ये औसत लंबाई तेरह सौ बानवे बट्टे आठ कर देते हैं, आठ करिए, आठ एकन आठ, पांच नौ, आठ सात छप्पन, तीन दो, आठ चौक बत्तीस, एक सौ चौहत्तर सेंटीमीटर। यानी जो बच्चे बचे उनकी लंबाई का जो औसत है वो कितना है? एक सौ चौहत्तर सेंटीमीटर। देखिए अगर आप थोड़ा सा बिना कॉपी पेन के करने की कोशिश करें तो आप क्या कर सकते हैं, देखो इसका मतलब यह है कि बारह लोगों पर कितने कितने छे, एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर। जब ये एक सौ चौवन वाला छोड़ के गया, एक सौ चौवन वाला, तो इसके पास एक सौ सत्तर जो थे और खुद का एक सौ चौवन था, तो ये सोलह दे के गया होगा, सोलह दे के गया होगा, प्लस कर दिया। ये देखो एक सौ सत्तावन है, ये एक सौ सत्तर, ये कितना दे के गया होगा, तेरह दे के गया होगा, तो प्लस तेरह कर दिया। ये एक सौ पैंसठ है तो ये कितना दे के गया होगा, पांच दे के गया होगा। ये एक सौ बहत्तर है और बाकी दो सौ एक सौ सत्तर थी सब पे, तो ये दो ले गया, यही तो हुआ होगा। एक सौ चौवन वाला सोलह लौटा गया होगा, सत्तावन वाला तेरह लौटा गया होगा, पैंसठ वाला पांच लौटा गया होगा, और ये जो एक सौ बहत्तर है वो दो लेके चला गया, ठीक है ना। अब आप देखो तेरह और सोलह उनतीस, उनतीस और पांच चौंतीस, चौंतीस तो ये छोड़ के गए और ये दो लेके चला गया, तो कुल परिवर्तन कितने पे आएगा? बत्तीस पे। बत्तीस ही तो बांटा जाएगा बाकी में। तो अगर ये बत्तीस को मैं आठ जगह बांट दूं तो एक पे कितना आया? चार। यानी कि प्रत्येक जो आठ बच्चे बचे उनकी लंबाई कितनी बढ़ जाएगी? चार सेंटीमीटर। एक सौ सत्तर थी उनकी, चार बढ़ गई, आंसर आया एक सौ चौहत्तर। यानी जो नए बच्चे आठ बचे उनकी जो नई औसत ऊंचाई है वो कितनी है? एक सौ चौहत्तर सेंटीमीटर। क्वेश्चन है, किसी संख्या में अठारह जोड़ने पर संख्या के अंक बदल जाते हैं तो अंकों का गुणनफल आठ है, तो संख्या क्या होगी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। देखिए अगर इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपको कुछ नहीं करना, ऑप्शन उठाइए और कर दीजिए। पहली बात देखिए, ये कह रहा है किसी संख्या में अठारह जोड़ने पर अंक आपस में बदल जाते हैं, अंकों का गुणनफल आठ है, अंकों का गुणनफल आठ है। अगर ये कंडीशन लगाएं तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया, ठीक है। दूसरा, इसमें देखो अगर अठारह जोड़ोगे तो आठ और दो दस, हासिल का एक, पांच और एक छह, नहीं हो रहा, अंक नहीं पलटे, ठीक। ये देखो इसमें अगर आप अठारह जोड़ोगे तो ये छत्तीस हुआ, अंक नहीं पलटे, ये तो ऑप्शन हमारा गलत हो ही गया है। अगर हम इसमें अठारह जोड़ें तो आठ चार बारह, हासिल का एक, तीन और एक चार, देखो अंक पलट गए, ये दो चार, ये चार दो, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा, ठीक है ना। देखो अब करते कैसे हैं वो भी समझ लीजिए। देखिए कोई भी जो संख्या होती है वो होती है टेन एक्स प्लस वाई, जो दो अंकों की संख्या होती है, ये बाई इकाई का अंक और ये दहाई का अंक। इसने कहा कि अगर इसमें अठारह जोड़ दूं तो अंक पलट जाते हैं, यानी कि जो इकाई का अंक है वो दहाई का बन जाएगा और जो दहाई का अंक है वो इकाई का बन जाएगा, यानी दस बाई प्लस एक्स हो जाएगा ये, ठीक है ना। देखो अगर मैं इसको इधर ले जाऊं, इसको इधर ले जाऊं तो क्या होगा कि ये बट्टे में तो अठारह बराबर में अठारह ही रहेगा, ठीक है ना, ये अठारह प्लस वाला इधर रहेगा। देखो ज्यादा नहीं समझो तो ये माइनस अठारह कर दो, उधर ले जाओ, तो ये दस x minus plus y minus दस बाई माइनस एक्स, ये दोनों इधर ले आए, ठीक है। देखो ये दस एक्स माइनस एक्स यानी नौ एक्स आ गया, माइनस नौ बाई बराबर माइनस अठारह, नौ का भाग लगा दो तो एक्स माइनस वाई बराबर माइनस दो, ठीक है। ये माइनस दो इसलिए आ रहा है, यहाँ पर वाई का अंक बड़ा होगा और एक्स का अंक छोटा होगा, इसका कोई ये कोई आपका प्रॉब्लम का विषय नहीं है। दूसरी देखो, अंकों का गुणनफल आठ है, यानी एक्स वाई बराबर कितना दिया है? आठ। अब देखिए आप इसका वर्ग करिए, वर्गांतर करिए, है ना, बहुत टाइम लगेगा। ऐसे ऐसे सीधे सीधे सोच लीजिए कि इसके फैक्टर कर लीजिए आठ के, तो एक गुणा आठ, दो गुणा चार, यही दो होंगे, इनके अलावा तो कोई होगा नहीं, ठीक है ना। तो देखिए इनका अगर हम वो देखें कि इन दोनों का अंतर कितना आना चाहिए, दो आना चाहिए, देखो इनका अंतर कितना है सात, मतलब नहीं है, दोनों अंक कितना क्या आ गए, दो और चार, तो संख्या क्या हो जाएगी हमारी चौबीस। ऐसे देख लीजिए दस गुणा दो प्लस चार, तो चार प्लस दस दूनी बीस, बीस और चार ये संख्या सबसे सही तरीका है, ऑप्शन उठाओ कर दो, ठीक है ना। चलो दूसरा क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का गुणनफल चौबीस है। अगर मैं संख्याएँ x और y मान लूं तो इनका गुणनफल जो है वो कितना है, चौबीस। वर्गों का योग यानी x square plus y square बराबर बावन है, तो संख्याओं का योग क्या होगा? हमसे पूछा है कि x प्लस वाई क्या होगा, ठीक है ना। देखो एक तो तरीका ये है कि आपको ये दिया है तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर लगा दीजिए, ये होगा x square plus y square plus two x y. ये तो हमें निकालना ही है x plus y. X square plus y square की वैल्यू बावन प्लस दो गुणा चौबीस, बावन प्लस अड़तालीस बराबर सौ, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। दोनों तरफ वर्गांतर कर दीजिए तो एक्स प्लस वाई बराबर दस, ये हो जाएगा, ठीक है ना। अगर आप शॉर्ट में इसे समझना चाहो तो देखो इसके फैक्टर करो, इसके फैक्टर दो गुणा बारह, तीन गुणा आठ, चार गुणा छः, छः गुणा चार, आठ गुणा तीन, बारह गुणा, बस यही होंगे। एक और हो जाएगा एक गुणा चौबीस, इसका कोई मतलब भी नहीं है वैसे भी। देखो ट्राई कर लो, कह रहा है वर्गों का योग, तो देखो एक का वर्ग एक, चौबीस का पांच सौ छिहत्तर, गलत हो गया। दो का वर्ग चार, बारह का एक सौ चवालीस, एक सौ अड़तालीस हो गया, दे रहा है बावन, ये भी गलत हो गया। तीन तीन नौ, आठ आठ चौसठ, चौसठ और नौ तिहत्तर, ये भी गलत हो गया। ये देखो चार चौक सोलह प्लस छत्तीस, सोलह और छत्तीस बावन, इसका मतलब ये दोनों संख्याएं कितनी है, चार और छह। इनका योग पूछा है तो छह प्लस चार, इन दोनों को जोड़ दो, चार प्लस छह कितना आ जाएगा, दस। यही हमारा आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन है, पांच क्रमागत सम संख्याओं का औसत चालीस है, तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी? देखिए औसत का हमने आपको बताया था, औसत क्या होता है, बिल्कुल बीच वाली संख्या, क्रमागत है मतलब बीच वाली संख्या। देखिए ऐसे मान लीजिए आपके घर पे पांच रिश्तेदार आने वाले हैं शादी के लिए, आपने कुर्सी लगाई पांच, पांच कुर्सी आई, तो ये जो औसत है इसे बिचौलिया समझिए, जो शादी कराता है, हैं? शादी कराता है। अब ये बीच में है तो अब ये सबसे पहले घर में एंट्री ली बिचौलिए ने। बिचौलिए ने एंट्री ली, आप उससे कहा भाई आप कौन? उसने कहा हम बिचौलिया, मतलब जो शादी कराता है, मीडिएटर। तो उसने कहा अच्छा चलो इस पर कुर्सी पे बैठ जाओ बीच वाली। मतलब ये इधर पक्ष को भी देखेगा और इधर पक्ष को भी देखेगा। अभी लगातार सम संख्या है तो इससे पहले सम संख्या कितनी होगी? अड़तीस, उससे पहले सम संख्या छत्तीस, इसके बाद में सम संख्या बयालीस, इसके बाद में चवालीस। अगर ये पूछे सबसे छोटी सम संख्या तो वो आ जाएगी छत्तीस, पूछे सबसे बड़ी तो चवालीस, ठीक है ना। और ये हमारा क्या होगा? आंसर होगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, किसी स्कूल में लड़के तथा लड़कियों की संख्या का अनुपात तीन अनुपात दो है, बॉयज गर्ल थ्री is to to, इसमें आप बीस प्रतिशत लड़कों व पच्चीस प्रतिशत लड़कियों को छात्रवृत्ति मिलती है। अब देखिए यहाँ प्रतिशत की बात चल रही है तो मैं कैलकुलेशन सिंपल करने के लिए इसको तीन सौ और इसको दो सौ कर दूं तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। अब देखो लड़कों को कितने को मिल रही है? बीस परसेंट को, तो अगर बीस परसेंट निकालें इसका तो तीन दूनी छः, साठ हो जाएगा। इसका अगर पच्चीस परसेंट निकालें तो पच्चीस दूनी पचास हो जाएगा। देखिए टोटल कितने को मिल रही है? एक सौ दस को, साठ और पचास, एक सौ दस। टोटल बच्चे कितने हैं? पाँच सौ, तीन सौ लड़के, दो सौ लड़के। अब पाँच सौ में से एक सौ दस को मिल रही है तो कितने लोगों को छात्रवृत्ति नहीं मिल रही? तीन सौ नब्बे को। इनका अंतर ले लिया, हमें प्रतिशत में पूछा है तो तीन सौ नब्बे को छात्रवृत्ति नहीं मिल रही, कितने में से? पाँच सौ में से गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पाँच से पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी अठहत्तर परसेंट। ये हमारा आंसर होगा, यानी अठहत्तर परसेंट बच्चों को छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है। देखिए क्वेश्चन है, दस छात्रों की औसत आयु सोलह वर्ष है, दो छात्रों ने कक्षा छोड़ दी तो औसत आयु सोलह पॉइंट दो पाँच हो गई, छोड़ने वाले छात्रों की कुल आयु क्या है? देखिए दस छात्र थे, औसत आयु कितनी थी? सोलह, यानी टोटल कितनी हो गई? एक सौ साठ, ठीक है। उसके बाद दो ने कक्षा छोड़ दी तो बचे कितने? आठ, इनकी औसत आयु हो गई सोलह पॉइंट टू आठ। गुणा करें तो पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो बना और सोलह अट्ठे एक सौ बारह। देखो आठ पंच चालीस, हासिल का चार, आठ दूनी सोलह, सोलह चार बीस, हासिल का दो, आठ छः अड़तालीस और दो पचास, हासिल का पाँच, आठ एक आठ, आठ पाँच तेरह, एक सौ तीस हुआ, ठीक है। तो देखिए कितनी कम हो गई, तीस साल। ये तीस साल कम किसकी वजह से हुई? ये जो दो छोड़ के गए, यानी इन दोनों की जो टोटल आयु थी वो कितनी थी? तीस साल। अगर हम थोड़ा सा और सोचें तो देखो ऐसे समझो, कि जो दस छात्र थे उनकी आयु कितनी थी? सोलह साल। दो छात्रों ने कक्षा छोड़ दी, दो छात्रों ने कक्षा छोड़ दी, कक्षा छोड़ दी, इसका मतलब कितने कम हो गई? बत्तीस कम हो गई। एक की सोलह थी, औसत का मतलब क्या है? दस के पास सोलह सोलह था, एक की सोलह थी, दो की कितनी हो गई? बत्तीस। अब ये दोनों छोड़ के चले गए तो कितने ले गए होंगे? बत्तीस। लेकिन क्या हुआ कि औसत जो है वो पॉइंट टू फाइव बढ़ गया, यही तो बढ़ा औसत पॉइंट टू फाइव, कितने पे? आठ पे। तो टोटल कितना बड़ा होगा? दो। यानी ये बत्तीस ले जाने वाले थे लेकिन दो यहीं छोड़ गए, तो कितना ले गए होंगे? बत्तीस माइनस दो बराबर तीस, ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसमें आपको कॉपी पेन की जरूरत नहीं है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। प्रत्येक माह कृतिका अपनी आय का तीस प्रतिशत किराए पर, देखिए मान लेते हैं कि कृतिका की आय कितनी है? सौ रुपए। इसने तीस प्रतिशत किराए पर खर्च कर दिया, सौ का तीस प्रतिशत मतलब तीस खर्च कर दिया, ये खर्च कर दिया उसने, यानी माइनस तीस, तो बचा कितना? सत्तर। और शेष का साठ प्रतिशत, इसका अगर साठ प्रतिशत निकालें तो छह सत्ते बयालीस, सत्तर में से बयालीस गया, बचे कितने? अट्ठाईस। ठीक है, ये अट्ठाईस उसकी बचत है। अब बचत कह रहा है अट्ठाईस ना होके तिरसठ सौ है। इसको सॉल्व करो, सॉल्व अगर करें तो देखिए कितने का भाग लगा दें इसमें, ऐसे लिख लो इसे, इसे अट्ठाईस लिख दो और इसको लिख दो तिरसठ गुणा सौ। ठीक है, तो देखो चार से काटें सात बार और ये चार से पच्चीस बार, ठीक है, और सात से ये नौ, तो पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, ये दो सौ पच्चीस गुना हुआ, आ, ये अट्ठाईस का दो सौ पच्चीस गुना हुआ ना ये, तो ये जो आय है ये भी कितने हो जाएगी? दो सौ पच्चीस गुना, यानी बाईस हजार पाँच सौ रुपए। ये क्या हो जाएगी हमारी जो उसकी टोटल आय थी। देखिए क्वेश्चन है, किसी संख्या के आठ गुने में चार जोड़ा जाता है तो प्राप्त परिणाम तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है। तो आप सबको पता होगा कि जो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या है वो कितनी है? सौ। ठीक है, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है? सौ। इसने कहा कि वह संख्या बताओ, तो अगर हम वह संख्या x मान लें और इसका क्या गुना करें? आठ गुना, और उसमें कितना जोड़ दें? चार, तो कितना प्राप्त होगा? सौ। ठीक है, तो ये हो गया आठ एक्स बराबर सौ माइनस चार बराबर छियानवे, तो x बराबर छियानवे बट्टे आठ यानी बारह। तो जो हमारी संख्या है वो कितनी आ जाएगी? बारह। आपको बस वो समझने वाली चीज है वो ये है कि तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, तो तीन अंकों की जो सबसे छोटी संख्या होती है वो कितनी होती है? सौ। ठीक है, क्योंकि इससे पहले जो निन्यानवे आती है वो क्या अंकों की है? दो अंकों की। देखिए क्वेश्चन है अगला, एक पुस्तक का मूल्य पहले 25% बढ़ाया गया, पहले 25% बढ़ाया गया, पुनः 20% कम किया गया, मूल्य में वास्तविक परिवर्तन क्या है? देखिए दो तरीके से क्वेश्चन बताएंगे हम आपको। देखिए, इसने कहा कि पहले ये फॉर्मूला है A plus B plus A B बट्टे सौ, ये होता है, ठीक है। देखो ए पच्चीस, बी कम किया यानी बीस, प्लस पच्चीस गुणा बीस बट्टे सौ, माइनस होगा ये, बीस माइनस में होगा क्योंकि कम किया है। सॉल्व करें तो पाँच इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, दो से ये पाँच बार, पाँच से ये पाँच बार, तो पाँच माइनस पाँच, ये वाला पाँच आ गया यानी जीरो। जीरो परसेंट मतलब रेट में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, ठीक है। दूसरा तरीका देखो, अगर आप मान लो कि कीमत कितनी है सौ रुपए, पहले कितना बढ़ा दिया पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया, तो सौ का पच्चीस परसेंट पच्चीस होगा, यानी कितनी कीमत हो जाएगी एक सौ पच्चीस। फिर इसने कहा कि इसको बीस परसेंट घटा दिया, बीस परसेंट का मतलब एक बट्टे पाँच, तो एक सौ पच्चीस का एक बट्टे पाँच निकालें तो कितना होगा पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस से पच्चीस घटा दिया, बचा कितना सौ, यानी जो कीमत पहले थी वही कीमत आज है, ठीक है, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तीसरा जो सबसे अच्छा तरीका है वो ये है कि देखिए सौ रुपए की चीज थी, पच्चीस परसेंट की वृद्धि हुई, कितने की हो गई एक सौ पच्चीस की। सौ रुपए की चीज पर दोबारा में बीस परसेंट की कमी हुई, कितने की रह गई अस्सी की, ठीक। जीरो से जीरो काट दो, पच्चीस से ये पांच बार कट जाएगा और ये पच्चीस से चार बार चढ़ जाएगा, तो चार गुणा दस चालीस, इधर पांच गुणा आठ चालीस, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। इसका मतलब जो मूल्य है किताब का वास्तविक, उसमें कोई परिवर्तन नहीं। देखिए आज हमने आपको पेट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की ये दूसरी क्लास थी, जरूर देखिए और देखते रहिए सृष्टि the future. नमस्कार, धन्यवाद।